हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Rajasthan Board ने क्लास टेंथ और ट्वेल्थ साथ में प्रवेशिका और वरिष्ठ उपाध्याय की जो datesheet है 2024 के लिए वो जारी कर दी है। किस तारीख को कौन से एग्जाम होने वाले हैं वो इस वीडियो में हम जानेंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं कि आपको जो है अगर जो है लेटेस्ट वाले मॉडल पेपर्स देखें, मतलब पीडीएफ चाहिए मॉडल पेपर्स की, या आपको ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए प्रीवियस टेन इयर्स की, आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगी। गूगल पर जाकर ये नाम सर्च कर लेना C C L chapter dot com. इस वेबसाइट पर आपको सारी चीज़ें मिलेंगी Rajasthan Board के लिए, तो ज़रूर से विजिट कर लेना C C L chapter dot com. ये नाम लिखोगे ना CCL Chapter, पहले नंबर पर वेबसाइट आएगी, वहाँ पर आपको ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएंगे, साथ में जो है मॉडल पेपर भी आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे लेटेस्ट वाले। ठीक है, तो वहाँ से सिलेबस वगैरह सब कुछ वहाँ पे मैंने अपलोड कर रखा है, तो वहाँ से अपनी तैयारी बिल्कुल अच्छे से स्टार्ट कर सकते हो। अब शुरू करते हैं, देखते हैं datesheet. देखो ये जो datesheet है अभी मैं खोल के बैठा हूँ। पहले हम बात करेंगे उच्च माध्यमिक, उच्च माध्यमिक व्यावसायिक एवं वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा, यानी कि ट्वेल्थ के लिए और वरिष्ठ उपाध्याय वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो है पहले datesheet देख लेते हैं। उनका जो है समय रहने वाला है साढ़े आठ बजे से ग्यारह पैंतालीस तक। ये टाइम है एग्जाम का, यानी कि साढ़े आठ बजे आपका एग्जाम जो है स्टार्ट होगा, ग्यारह पैंतालीस तक का आपका जो है एग्जाम रहेगा। जिसके अंदर जो आपकी datesheet है वो उनतीस फरवरी से स्टार्ट की जा रही है। पहला जो एग्जाम है वो है मनोविज्ञान का। उसके बाद में दूसरा, ये पूरी datesheet इन्होंने हिंदी में दी है। अगर आपने इंग्लिश मीडियम ले रखा है तो जो मेन मेन सब्जेक्ट है उनके मैं बता दूंगा इंग्लिश में नाम भी। एक मार्च को जो है लोक प्रशासन का है, दो मार्च को जो है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर विज्ञान और इंफॉर्मेशन आईटी का है, कंप्यूटर या आईटी ले रखे आपने अगर। उसके बाद में चार मार्च से अगर प्रॉपरली कहे तो चार मार्च से जो है सभी स्टूडेंट के एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। अंग्रेजी अनिवार्य, इंग्लिश जो है कंपलसरी, जो स्टूडेंट्स हैं मतलब जो स्कूल में जाते हैं कंपलसरी उनके पास इंग्लिश है, तो उनके जो एग्जाम्स है वो चार मार्च को हैं। उसके बाद पाँच मार्च का जो एग्ज़ाम है वो है कंठ संगीत, नृत्य, डांस वगैरह, म्यूजिक, उन सब चीज़ों के जो एग्ज़ाम हैं वो है पाँच मार्च को। छः मार्च को संस्कृत साहित्य और संस्कृत वाङ्मय का जो है है। सात मार्च को जो है अंतराल है छुट्टी, यानी कि आठ मार्च को भी जो है महाशिवरात्रि की छुट्टी है। नौ मार्च को जो है एग्जाम है फिर भूगोल का यानी जियोग्राफी, लेखा शास्त्र यानी अकाउंटेंसी और भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स। ठीक है, तो नौ तारीख को एग्जाम है, यानी कि जिन्होंने मेन मेन सब्जेक्ट, देखो ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है ज़्यादातर तो बीच में इंग्लिश के बाद अगर आपने ले रखे जो सब्जेक्ट, चार के बाद सीधा नौ तारीख को मेन एग्जाम रहेगा। उसके बाद में ग्यारह तारीख को है चित्रकला का ड्राइंग है। तेरह तारीख को हिंदी का एग्जाम है, जो रेगुलर स्टूडेंट है हिंदी अनिवार्य है, तो अनिवार्य जिनमें लगा हुआ वो रेगुलर वालों के लिए है। ठीक है, तो चार, नौ और उसके बाद तेरह तारीख को मेन जो है एग्जाम्स रहेंगे। उसके बाद में जो है चौदह तारीख की फिर से छुट्टी है। पंद्रह तारीख को जो है अंग्रेजी साहित्य, टंकण लिपि वगैरह का एग्जाम है।
उसके बाद में 16 मार्च को दर्शन शास्त्र और सामान्य विज्ञान का है, जनरल साइंस वगैरह। 18 मार्च को जो है इतिहास का, 18 मार्च भी इंपॉर्टेंट डेट है एग्जाम्स के हिसाब से। हिस्ट्री का एग्जाम है, बिजनेस स्टडी व्यवसाय अध्ययन का एग्जाम है और कृषि रसायन विज्ञान का एग्जाम है और रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री का एग्जाम भी है, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री का एग्जाम भी इसी दिन होने वाला है। उसके बाद में 20 मार्च को जो है पर्यावरण विज्ञान का है। 21 मार्च को जो है पॉलिटिकल साइंस राजनीति विज्ञान है, भू विज्ञान और कृषि विज्ञान के जो है एग्जाम्स हैं। 23 मार्च को जो है मेन एग्जाम रहेगा, ज़्यादातर स्टूडेंट के पास जो मैथ ले रखा है जिन्होंने गणित है तो उनका एग्जाम 23 मार्च को रहने वाला है। 26 मार्च को बीच में छुट्टी है, रविवार और होली का दहन की छुट्टी है, फिर धूमंडली अवकाश की धुलंडी अवकाश की छुट्टी रहेगी। 26 तारीख को जो है 26 मार्च को होम साइंस गृह विज्ञान का जो है पेपर है। 27 मार्च को फिजिकल एजुकेशन शारीरिक शिक्षा का जो है पेपर रहने वाला है। आप एक चीज़ और बताना मेरे को कमेंट में कि आपने जो मतलब किताबें पढ़ रहे हो, आप इंग्लिश मीडियम से हो आप या फिर हिंदी मीडियम में राजस्थान बोर्ड में, ज़रूर से कमेंट करना मेरे को, ताकि मुझे थोड़ा एक ओवरव्यू मिल जाए कि किस टाइप के जो स्टूडेंट हैं उनको ज़्यादा वीडियोज़ चाहिए रहती हैं। उसके बाद में देखते हैं 28 तारीख को जो है एग्ज़ाम है अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स का, शीघ्र हिंदी लिपि हिंदी, शीघ्र लिपि अंग्रेजी, कृषि जीव विज्ञान और जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी का एग्जाम जो है 28 मार्च को रहने वाला है। उसके बाद 29 की छुट्टी है गुड फ्राइडे के नाम से। 30 तारीख को जो है 30 मार्च को जो है वेद वगैरह के रिगार्डिंग जो भी धर्म के रिगार्डिंग जो सब्जेक्ट है उनके हैं ये एग्जाम्स। 31 की फिर से छुट्टी है। 1 अप्रैल को जो एग्जाम है वो है हिंदी लिटरेचर का, उर्दू लिटरेचर, जो भी लिटरेचर आपने ले रखा है अगर, तो वो जो है एग्जाम 1 अप्रैल से होने वाले हैं, मतलब 1 अप्रैल को होने वाला है। उसके बाद 2 की फिर से छुट्टी है। 3 अप्रैल को जो है समाजशास्त्र सोशियोलॉजी का एग्जाम है। 4 तारीख को अगर आपने एन एस क्यू एफ वगैरह ऐसे सब्जेक्ट ले रखे हैं, ऑटोमोटिव, ब्यूटी वेलनेस वगैरह, हेल्थ केयर, ये सारे जो भी सब्जेक्ट है ऑप्शनल सब्जेक्ट आपके एन एस क्यू एफ के ज़्यादातर ये, तो वो सारे आपके 4 अप्रैल को होने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में इन्होंने कुछ नोट भी हमको दिए हैं जो कि आपको जानना चाहिए। कोविड महामारी को दृष्टिगत रखते हुए सरकार के निर्देशों की पालना कर व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। यानी कि अगर कोविड, वैसे तो सुनने में आ भी रहा होगा आपको कि कोविड फैलने लग गया धीरे धीरे, अगर महामारी तेज हो जाती है तो आगे जो भी प्रोसीजर रहेंगे, जो भी स्टेप्स रहेंगे वो आपको बता दिए जाएंगे बोर्ड की साइड से। और वैसे मैं इस चैनल पर भी बता दूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई अपडेट आए तो पता लग जाए तुमको टाइम पर। उपयुक्त परीक्षा कार्यक्रम में कोई परिवर्तन होने पर समाचार पत्र के माध्यम से सूचना दी जाएगी। कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है वो न्यूज़पेपर में भी आ जाएगी आपकी, वैसे मैं आपको बता भी दूंगा। परीक्षार्थी परीक्षा दिनांक एवं समय का पूरा ध्यान रखें, ऊपर नीचे गड़बड़ अलाउड नहीं होगी, ठीक है। ये तो मेन जो चीज़ें थी वो बता दी मैंने आपको। उसके अलावा तो ये है कि कोई दिव्यांग वगैरह उनके लिए हिसाब किताब है, चाहो तो आप ये पूरा पढ़ सकते हो, ठीक है। वीडियो पॉज करके आराम से बैठ के पढ़ लो इस चीज़ को, जितना भी है। मैंने मेन मेन जो चीज़ें हैं वो बता दी आपको, ठीक है। नीचे की कुछ लाइनें हैं वो भी पढ़ लेते हैं एक बार। प्रश्न पत्रों को क्रमानुसार ही देने के लिए बोर्ड बाध्य नहीं है, यानी कि जो है ना प्रश्न पत्र जो है जो उसमें क्रमों के अनुसार, यानी कि जो नंबर वाइज देना है तो वो कंपलसरी नहीं है कि उस नंबर का हिसाब उसी हिसाब से लिखना पड़ेगा आपको।
परीक्षा पत्र पर निर्धारित स्थान पर परीक्षार्थी को अपना रोल नंबर लिखना अनिवार्य है, यानी कि आपको रोल नंबर लिखना पड़ेगा क्वेश्चन पेपर के ऊपर, ठीक है, प्रश्न पत्र के ऊपर, वो जरूरी है। अगर नहीं लिखते हो तो गड़बड़ हो सकती है और आपके ऊपर जो चेकिंग वगैरह वाले आते हैं तब तो गड़बड़ देखने को मिल सकती है, तो लिख लेना अपना। प्रश्न पत्र हल करने के पश्चात उत्तर पुस्तिका के अंतिम लिखित पृष्ठ पर समाप्त शब्द लिखकर शेष रिक्त पृष्ठों को तिरछी लाइन से काट दे। ये चीज़ का जरूर ध्यान रखना, कुछ स्टूडेंट नहीं करते ये चीज़। आखिर में आखिरी वाला जो पन्ना, मान लो जब भी आपका पेपर खत्म हो गया, उसके जो पन्ना है उस पर लिख दो बड़े अक्षरों में समाप्त, ठीक है, यानी हमारा काम खत्म हो गया, आगे तुम्हें पन्ने चेक नहीं करने। और आगे जो भी पन्ने अगर बचे हुए हैं आपके आंसर शीट में, उनको ऐसे स्लैश स्लैश मार के काट दो, ठीक है, फसड़ मत उतार देना, पता लगे उसमें आ, ये कर दिया तुमने पूरे में, ऐसे मत करना, स्लैश मार देना, जैसे कि कैंसिल, ऐसे टाइप में एक स्लैश लगा देना, ठीक है। परीक्षार्थी अपना नामांक उत्तर पुस्तिका में निर्धारित स्थान के अलावा कहीं नहीं लिखे, यानी कि कहीं भी अपना नाम ऐसे मजे मजे में शौक में नहीं लिखना है, कहीं तुम लिखे बैठे रहो कहीं पे। तो ये तो थी कुछ इंस्ट्रक्शन, ये सबके लिए हैं जो भी स्टूडेंट बोर्ड एग्जाम्स देने वाले हैं। और टेंथ ये ट्वेल्थ की हमने जो है डेट शीट देख ली है और साथ में वरिष्ठ उपाध्याय की भी। अब देखते हैं टेंथ वालों की, माध्यमिक की और प्रवेशिका वालों की जो डेट शीट है वो इस दिन है। इस जो है उनका एग्जाम सही मायनों में आठ मार्च से, सॉरी सात मार्च से स्टार्ट हो रहा है। ये सबसे बढ़िया यार, इनको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिला है। सात मार्च को जो है इंग्लिश का एग्जाम है, पहला ही एग्जाम, जिसमें आपको मेरे को पता है बहुत तैयारी करके जाओगे, फिर पूरी छुट्टियां ही छुट्टियां हैं। बारह तारीख को हिंदी का एग्जाम है, सोलह तारीख को सामाजिक का एग्जाम है, सोशल साइंस का, बीस तारीख को विज्ञान यानी साइंस का एग्जाम है। सबसे ज़्यादा छुट्टियां भाई इन्होंने ही दी हैं। टेंथ वालों के मजे हैं, अब की बार ट्वेल्थ वालों के लिए थोड़ा सा बुरा है यार मामला। बाईस तारीख को देखते हैं। बाईस तारीख को जो भी आपने ऑप्शनल एन एस क्यू के सब्जेक्ट्स ले रखे हैं, ऑटोमोटिव हो गया, फिर health care, beauty, wellness, I T, Y T, जो भी ले रखा है तुमने, वो सारे आपके इस तारीख को एग्जाम हो जाएंगे। तेईस तारीख को संस्कृत का एग्जाम है प्रश्न प्रथम प्रश्न पत्र में। उसके बाद में सत्ताईस मार्च को मैथ का एग्जाम है, यानी कि क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट ने या ले भी रखा होगा कुछ ऑप्शनल सब्जेक्ट, अगर नहीं ले रखा है तो बीस के बाद सीधे सात दिन की छुट्टी है, मस्त से अपना करते रहो तैयारी। तीस मार्च को जो है फिर थर्ड लैंग्वेज के जो है एग्जाम से, अगर थर्ड लैंग्वेज आपने ले रखी है, संस्कृत, उर्दू, गुजराती, हिंदी वगैरह कोई ले रखी है तो ठीक है, अगर नहीं ले रखी तो आपके एग्जाम सत्ताईस को ख़त्म हो जाएंगे। तो ये थी टेंथ वालों की डेट शीट और साथ में जो है प्रवेशिका वालों की डेट शीट वो सेम रहेगी आपकी, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर भी वो सेम इंस्ट्रक्शंस इन्होंने दे रखी है। ये ये बता रखा है कि calculator, mobile phone, pager, digital diary ये ले जाना मना है, ये ले जाए हुए पकड़े गए तो चीटिंग केस बनेगा, फिर आप बाद में आपको ही भुगतना पड़ेगा, वो चीज़ सारी गड़बड़ हो जाएगी। उसके अलावा इन्होंने जो है सी डब्ल्यू एस एन के लिए भी डेट शीट जारी कर रखी है, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, यानी अपाहिज जो बच्चे हैं उनके लिए भी डेट शीट अलग से जारी करी है। इसकी जो है मैं देखो अपाहिज वाले ज़्यादा बच्चे हैं नहीं और वीडियो भी कम ही देखते हैं, तो देखो इसकी जो है डेट शीट वैसे मैं दिखा देता हूँ स्लो मोशन में, इसको मैं पूरी को नहीं पढ़ रहा। ये जो है अभी फ़िलहाल उच्च माध्यमिक के लिए है, यानी ट्वेल्थ क्लास वालों के लिए। लोक प्रशासन का एक तारीख से स्टार्ट है, फिर चार मार्च को अंग्रेजी का है। इस तरीके से अपनी जो है डेट शीट क्रॉस चेक कर लेना, इनके पास ज़्यादा सब्जेक्ट वब्जेक्ट देते भी नहीं है वैसे, है ना। तो इस तरीके से आपकी जो है डेट शीट है। उसके बाद में जो है अगर टेंथ में है कोई सी डब्ल्यू एस एन वाला बच्चा तो उनकी जो है सात मार्च को इंग्लिश का है, मतलब ऑलमोस्ट सेम सी डेट रखी हुई है इन्होंने, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं है। बारह को हिंदी, सोलह को सामाजिक, बीस को विज्ञान और बाईस को बाकी ऑप्शनल सब्जेक्ट है, सत्ताईस को मैथ का एग्जाम है। तो ये थी पूरी डेट शीट, मैंने सी डब्ल्यू एस एन वालों की भी दिखा दी अगर कोई है, और जो कंपलसरी जिन्होंने ले रखा है, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उनके लिए भी मैंने डेट शीट दिखा दी है। अब आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ, वेबसाइट पर आपको कहाँ पर क्या क्या मिलने वाला है। देखो ये वेबसाइट है, गूगल पर जाना है, सर्च करना है CCL Chapter, ये नाम लिख के सर्च कर लेना, पहले नंबर पर वेबसाइट आएगी उसको खोल लेना। इस वेबसाइट पर आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, आपको बुक्स के सॉल्यूशन मिल जाएंगे यहाँ पे, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम के हिसाब से अलग अलग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने वैसे मैंने हरियाणा बोर्ड के लिए बना रखे हैं, लेकिन वो क्वेश्चन आप भी प्रिपेयर कर सकते हो। आपके क्वेश्चंस और हरियाणा बोर्ड के क्वेश्चन सेम ही हैं, लगभग सेम से क्वेश्चन आपके भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। उसके अलावा जो है आपको पुराने पेपर यहाँ पर मिल जाएंगे, ओल्ड क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ, मॉडल पेपर आपको मिल जाएंगे राजस्थान बोर्ड के सारे के सारे यहाँ पे। और जो डेट शीट आई हुई है, जो ये पीडीएफ में पढ़ा रहा था अभी, वो यहाँ से न्यूज़ वाले सेक्शन से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, ताकि आपको लिखने में बाद में दिक्कत ना हो, तो वो चीज़ भी यहाँ से कर सकते हो। I hope सम और सिलेबस वगैरह भी आपको मिल जाएगा राजस्थान बोर्ड का इस वेबसाइट पर। लगभग पूरा जो कंटेंट है जो ज़रूरी है आपके लिए वो सारा मैंने इस वेबसाइट पर अवेलेबल करा रखा है, तो ज़रूर से विजिट कर लेना। और हाँ, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि कोई भी अपडेट आता है आपके बोर्ड के रिगार्डिंग और ज़रूरी रहता है तो वो वो मैं जो आपको इंस्टेंट बता दूंगा। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।